दोस्तों, इससे पहले मैंने bharatpe एप्लीकेशन के ऊपर एक वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने आपको बताया था कि कैसे आप bharatpe credit card को अप्लाई कर सकते हैं। वहां पे दोस्तों मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया था कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने अप्लाई करने की कोशिश की होगी, अगर आप अप्लाई किए होंगे तो दोस्तों वहां पे आपको क्रेडिट कार्ड नहीं मिला होगा। जी हां दोस्तों, कंपनी उस समय दावा कर रही थी कि हम आपको क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करते हैं जिसके अंदर आपको एक लाख तक का लिमिट मिलेगा। लेकिन दोस्तों मैंने खुद उसके लिए अप्लाई किया था और मेरे को कोई भी क्रेडिट कार्ड नहीं मिला। बाद में दोस्तों मैंने दो बार कस्टमर केयर से बात की है, आपको मैंने भी दिखाया था वीडियो में, तो वहां पे कस्टमर केयर मेरे को बोलते हैं कि हम अभी क्रेडिट कार्ड नहीं ऑफर कर रहे हैं, बल्कि आपको डेबिट कार्ड मिलेगा और उस डेबिट कार्ड के अंदर आपको कोई भी लिमिट नहीं मिलेगा। अगर आप ज़्यादा ट्रांजेक्शन करते हैं, आप क्यूआर कोड के माध्यम से पेमेंट को एक्सेप्ट करते हैं, तो हम बाद में आपको एलिजिबल करेंगे, हम बाद में आपको ऑफर करेंगे क्रेडिट कार्ड के लिए। और दोस्तों उस वीडियो में आपने ये भी देखा था कि हमें कोई भी डेबिट कार्ड नहीं मिल रहा था, ना ही हमारे घर तक कोई डेबिट कार्ड को डिलीवर किया जा रहा था। और कस्टमर केयर ये भी मेरे को बोले थे कि हम स्टार्टिंग के मार्च के स्टार्टिंग के फर्स्ट वीक में हम आपको डेबिट कार्ड प्रोवाइड करा देंगे। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि अगर आपने भी bharatpe credit card को अप्लाई किया होगा और वहां पे दोस्तों आपको कोई भी कार्ड नहीं मिला है, ना ही आपको कोई डेबिट कार्ड मिला है, ना ही आपको कोई क्रेडिट कार्ड मिला है, तो दोस्तों कैसे आप डेबिट कार्ड वहां पे शुरुआत में ले सकते हैं और उस डेबिट कार्ड को दोस्तों आप कन्वर्ट करके बाद में कैसे क्रेडिट कार्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो I hope आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, तब जाके दोस्तों आपको समझ में आएगा कि कैसे आपको यहाँ पे डेबिट कार्ड मिल सकता है और बाद में कैसे आप कन्वर्ट करके उसको क्रेडिट कार्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को बिल्कुल Subscribe कीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के कंटेंट आपके लिए रेगुलर लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों जिन भी लोगों ने bharatpe एप्लीकेशन से अपने लिए क्रेडिट कार्ड को अप्लाई किया होगा मेरे वीडियो को देखकर, तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपको bharatpe के एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का यूजर इंटरफेस ओपन होता है। यहाँ पे दोस्तों आप यहाँ पे डैशबोर्ड में देखते हैं तो यहाँ पे आपको कार्ड का एक ऑप्शन मिलता है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली कार्ड पे क्लिक करना है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे पेज ओपन हो चुका है और यहाँ पे दोस्तों आपको ये देखने को मिलता है, आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चेक आवर कार्ड ऑफर का आपको एक ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे आपको व्यू ऑफर का ऑप्शन मिलता है। लेकिन दोस्तों आप इसके नीचे देखते हैं और यहाँ पे दोस्तों आप स्लाइड करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो आपका कार्ड है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों उस समय मैंने कस्टमर केयर से दो बार बात की थी और उस समय दोस्तों मैंने उनसे पूछा था कि आखिर मेरे को यहाँ पे डेबिट कार्ड क्यों नहीं मिल पा रहा है। स्टार्टिंग में तो आप लोगों ने बोला था कि हम आपको क्रेडिट कार्ड ऑफर करेंगे जहां पे आपको एक लाख हम लिमिट देंगे और आप उस लिमिट को यूज करके अपने एटीएम वगैरह से विड्रॉल भी कर सकते हैं। अब दोस्तों उनसे बात होने के बाद वो लोग मेरे को बोले थे कि हम मार्च के स्टार्टिंग वीक में आपको कार्ड प्रोवाइड करना शुरू करेंगे, आपके घर तक फिजिकल कार्ड को हम लोग भेजेंगे। लेकिन उन्होंने ये भी बोला था कि हम आपको क्रेडिट कार्ड नहीं बल्कि डेबिट कार्ड प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों जब मैं एप्लीकेशन को ओपन कर रहा था और कार्ड के सेक्शन पे आ रहा था तो यहाँ पे दोस्तों मैं अपने फिजिकल कार्ड या वर्चुअल कार्ड को भी नहीं देख पा रहा था। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है tap to view card detail. तो चलिए दोस्तों हम जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा जो कार्ड है वर्चुअल कार्ड यानी डेबिट कार्ड वो बन चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों मैंने सिक्योरिटी के पर्पज से यहाँ पे ब्लर करके रखा है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको कार्ड कुछ इस प्रकार देखने को मिलता है। I hope अगर आपने अप्लाई किया होगा तो दोस्तों अब तक आपका फिजिकल नहीं बल्कि यहाँ पे वर्चुअल डेबिट कार्ड बन चुका होगा और इस कार्ड का यूज करके दोस्तों आप ट्रांजैक्शन वगैरह कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों उसके लिए आपके bharatpe अकाउंट पे बैलेंस होना चाहिए। अब दोस्तों अगर आप इस कार्ड को अपने क्रेडिट कार्ड में कन्वर्ट करना चाहते हैं या आप क्रेडिट कार्ड के लिए इंटरेस्टेड हैं, आप क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं, तो दोस्तों आप जैसे यहाँ पे ओपन करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे आपको एक मैसेज देखने को मिलता है, जो कि अभी मेरे को कल से ही ये मैसेज देखने को मिला है, पहले ये मैसेज मेरे को नहीं मिल रहा था। तो यहाँ पे दोस्तों आप जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे मेरे सामने एक ऑप्शन आया था कि आप क्रेडिट कार्ड के लिए लेना चाहते हैं, नहीं, यहाँ पे आपको गेट नाउ का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप उस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार का मैसेज शो होता है, bharatpe card order are currently on hold. यानी दोस्तों bharatpe का जो कार्ड है वो होल्ड पर है। बहुत सारे ऐसे यूजर हैं जो कि bharatpe के क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर चुके हैं, तो धीरे धीरे सबको मिलेगा। तो यहाँ पे आपको एक और मैसेज देखने को मिलता है, order for bharatpe card will be resume in second week of May. जी हाँ दोस्तों, ये बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन है कि मई के सेकेंड वीक से bharatpe का जो क्रेडिट कार्ड है वो रिज्यूम हो जाएगा और आप सभी को मिलेगा अगर आपने अप्लाई किया होगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपके साथ 100% श्योरिटी देता हूं कि आपको 100% bharatpe का क्रेडिट कार्ड मिल सकता है। और अगर आपका डेबिट कार्ड बन चुका होगा दोस्तों तो यहाँ पे आपको कन्वर्ट करने का भी ऑप्शन मिलता है, जहां पे दोस्तों आप अपने bharatpe डेबिट कार्ड को क्रेडिट कार्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं और वहां पे दोस्तों आपको एक लाख तक का लिमिट मिल सकता है और उस लिमिट को दोस्तों आप यूज करके अपने कार्ड के द्वारा एटीएम वगैरह में विड्रॉ भी कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों यही बहुत बड़ा इंफॉर्मेशन था कि bharatpe पहले कुछ नहीं बोल रही थी, लेकिन अब उन्होंने ऑफिशियली यहाँ पे अनाउंस कर दिया है कि हम सेकेंड वीक ऑफ मई से यहाँ पे कार्ड को देना शुरू करेंगे, आपके घर तक कार्ड को डिलीवर करेंगे।
तो आई होप दोस्तों आपके सवालों का जवाब यहाँ पे मिल गया होगा इस वीडियो में। अगर दोस्तों आप bharatpe credit card के यूजर होंगे या फिर आपने अप्लाई किया होगा तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इस तरह के कंटेंट मेरे चैनल पे आप देखना चाहते हैं तो चैनल को बिल्कुल Subscribe कीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के कंटेंट आपके लिए रेगुलर लेकर आता रहता हूं। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।